जय श्रीमन नारायण, लक्ष्मी नारायण। Bhakti sagar चैनल में आप सभी भक्तों का स्वागत है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। Radhe Radhe. कार्तिक मास का व्रत कथा महात्म्य पहला अध्याय। श्री सूत जी बोले, जब देवर्षि नारद श्री कृष्ण चंद्र जी से मंत्रणा करके चले गए, तब हर्ष से गद होकर सत्यभामा ने अपने पति श्री कृष्णचंद्र जी से कहा कि हे स्वामिनी, मैं धन्य हूँ, मेरा सफल जीवन धन्य है, मैं अपने को कृतकृत्य समझती हूँ। मेरे जन्मदाता वे माता पिता भी धन्य हैं, क्योंकि उन्होंने निसंदेह त्रिलोक सुंदरी मुझ सत्यभामा को जन्म दिया। इस सुंदरता का भी प्रभाव है कि आपकी सोलह हजार स्त्रियों के रहते हुए भी मैं आपको विशेष प्रिय हूँ। केवल इसलिए मैंने कल्प वृक्ष के साथ आदि पुरुष आपको विधि पूर्वक संकल्प कर नारद के लिए उस समय समर्पित कर दिया था जब संसार के लोग कल्प वृक्ष का नाम तक नहीं जानते थे। वही कल्प वृक्ष उस समय से मेरे आंगन में लगा हुआ है। हे मधुसूदन, तीनों लोकों को श्याम स्वामी भगवान लक्ष्मीपति की मैं अतिशय प्रियतमा हूँ, इसलिए मैं आपसे कुछ पूछने की इच्छा करती हूँ। यदि आप चाहते हो तो मेरे प्रश्न का उत्तर विस्तार पूर्वक मुझसे कहिए, जिसे सुनकर मैं अपना कल्याण करूँ। मुझे वह उपाय बताएं जिससे कल्प पर्यंत भी मेरा आपका वियोग कदापि न हो। श्री सूत जी ने कहा कि इस प्रकार अपनी प्रीतमा सत्यभामा की बातें सुनकर श्री कृष्ण जी मंद मंद मुस्कुराने लगे। सत्यभामा का हाथ अपने हाथ में लेकर हास परिहास के साथ कल्प वृक्ष के नीचे पहुंचे और उस स्थान से सब सेवकों को हटा दिया। सत्यभामा की ओर देखकर हंसे, साथ ही पूछा कि क्या वह उपाय सुनोगी? सत्यभामा भगवान के उस अनुराग को देखकर संतुष्ट और पुलकित हो गई और कृष्णचंद्र जी सत्यभामा को देखकर गदगद हो गए। श्री भगवान ने कहा कि देव, वास्तव में इन सोलह हजार स्त्रियों के रहते हुए भी तुम मुझे प्राण के तुल्य प्यारी हो। तुम्हारे लिए जिद करने के लिए देवताओं के साथ इंद्र भी लड़ सक लड़ गया था।
हे प्यारी, जो तुम पूछना चाहती हो वो बड़ी ही अद्भुत बात है। तुम्हें मैं जो किसी को न देने वाली बहुमूल्य वस्तु को भी दे देता हूँ, न करने वाला काम भी करता हूँ, छपाने वाली बात भी कह देता हूँ, तो फिर मुझसे पूछने की आवश्यकता ही क्यों थी? तुम्हारे मन में जो प्रश्न हो पूछो, मैं कहूँगा। सत्यभामा ने कहा कि हे नाथ, मैंने पूर्व जन्म में कौन सा दान, व्रत अथवा तपस्या की थी जिसके प्रभाव से मैं संसार में पैदा होकर भी सांसारिक की बाधाओं से मुक्त हूँ और अपनी अर्धांगिनी हूँ। सर्वदा गरुड़ पर सवारी करते आपके साथ इंद्रादिक देवता के यहाँ आपके जाने पर आपके साथ मैं भी जाती हूँ। यही मैं पूछती हूँ कि मैंने उस जन्म में कौन सा शुभ कार्य किया है, पूर्व जन्म में मैं कौन थी, मेरा क्या स्वभाव था और मैं किसकी पुत्री थी। श्री कृष्ण चंद्र जी ने कहा कि हे प्रिय, तुम सावधान होकर सुनो, मैं तुम्हारे पूर्व जन्म की कथा कहता हूँ। उस जन्म में तुमने जिस पवित्र व्रत को किया था सो बतलाता हूँ। जब के सतयुग के अंत हो रहा था उस समय महापुरी में एक अत्रिलोक वाला देव शर्मा नामक ब्राह्मण निवास करता था। वह समस्त वेदों तथा वेदांगों में पारंगत अधिपूजक अग्निहोत्र तथा सूर्य नारायण का व्रत करता था। सर्वदा सूर्यदेव की उपासना करने के कारण वह दूसरे सूर्य की भांति देदीप्यमान था। उसको वृद्धावस्था में गुणवती नाम की एक कन्या उत्पन्न हुई। देव शर्मा को उस पुत्री के अतिरिक्त कोई संतान नहीं थी। उसने अपनी पुत्री का विवाह अपने एक शिष्य चंद्र के साथ कर दिया। बुद्धिहीन देव शर्मा अपने शिष्य चंद्र को अपने पुत्र के समान मानते थे और जितेंद्रिय चंद्र भी देव शर्मा को अपने पिता के सदृश समझता था। एक दिन चंद्र और देव शर्मा दोनों कुश और समिधा लाने के लिए वन में गए और इधर उधर घूमते घूमते हिमालय के समीप एक उपवन में पहुंच गए। तब उन्होंने एक विकराल राक्षस को अपनी ओर आते हुए देखा। उसे देखकर ये दोनों भय से व्याकुल हो गए। शरीर के अंग शिथिल हो गए और वे भागने में असमर्थ हो गए। यम स्वरूप उस राक्षस ने उन दोनों को मार डाला। हमारे गणों ने उस क्षेत्र के प्रभाव को उन दोनों के धार्मिक स्वभाव के कारण उन दोनों को वैकुंठ धाम में पहुंचाया। जीवन भर उन दोनों दोनों ने सूर्यदेव का आराधना किया था, उसी में से उन पर बहुत प्रसन्नता था। हे प्रिय, शैव सूर्योपासक, गणेश के पूजक, वैष्णव और शक्ति के पूजक, जैसे वर्षा का पानी समुद्र में गिरता है उसी भांति ये सब अंत में मेरे ही समीप आए हैं। अकेला मैं ही नाम और।
क्रिया के भेद में पांच रूपों में विभक्त हूँ। जैसे किसी का नाम देवदत्त है, वही देवदत्त है, किसी का बाप है, किसी का पुत्र है, किसी का भाई है और किसी का भतीजा, लेकिन वास्तव में ये देवदत्त एक ही है। अस्तु सूर्य के समान तेजस्वी वे दोनों मेरे वैकुंठ में आकर रहने लगे। विमान पर यात्रा करते थे। उनका मेरे समान रूप था। वे मेरे ही समीप रहते थे और उनके शरीर में दिव्य चंदन लगा रहता था। कार्तिक मास का पहला अध्याय समाप्त। कार्तिक मास का दूसरा अध्याय में अगली कथा। जय श्रीमन नारायण, लक्ष्मी नारायण।